बर्लिन हमले की तरह एक फिलिस्तीनी ने इजरायली सेना के जवानों पर ट्रक चढ़ा दिया। इस हमले में सेना के चार जवानों की मौत हो गई तो वहीं पंद्रह से भी ज्यादा लोग जख्मी हो गए हैं। दरअसल इजरायल सैनिकों का एक दल येरुशलम में घूमने आया था। बस से उतरे सैनिकों का यह समूह फुटपाथ पर ही खड़ा था कि अचानक तेज रफ्तार से आया एक ट्रक घुसा और पल भर में ही इन सैनिकों को बेरहमी से रौंद दिया, जिसके बाद मौके पर मौजूद सैनिकों ने ट्रक पर गोलियां चलानी शुरू कर दी। लेकिन हमलावर ड्राइवर ने ट्रक चढ़ाना तब तक नहीं रोका जब तक वो मारा नहीं गया। इस हमले में मारे गए चार सैनिकों में तीन महिलाएं और एक पुरुष है और सभी की उम्र 30 से कम थी। वहीं हादसे में घायल 15 इजरायली नागरिकों को अस्पताल पहुंचाया गया है। मामले की जांच में जुटी पुलिस की माने तो हमलावर से मिले ड्राइविंग लाइसेंस से पता चला है कि वह फिलिस्तीनी है और इजरायल के कब्जे वाले पूर्वी यरूशलेम का निवासी था। फिलहाल इजरायल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने घटनास्थल का दौरा करने के बाद हमले को आतंकी करार दिया है। इजरायल फिलिस्तीन के बीच जंग जग जाहिर है। यरूशलेम में फिलिस्तीनियों का यह हमला अब तक का सबसे घातक हमला बताया जा रहा है। देखते रहिए DB Live.